संसत के अंदर आज जो कुछ भी हुआ वो हम सब ने देखा लेकिन ये सुरक्षा पर एक बड़ा प्रश्न चिन्न भी लगाता है कि आखर इतना बड़ा सुरक्षा गेरा कैसे कोई तोड कर अंदर पहुंच सकता है अंदर पहुंचने के बाद वेल में कूद कूद कर इस तरी नुकसान हो सकता था कितनी जिंदगी उपर वो खत्रा बन सकता था लेकिन अब यहां पर जो सवाल उठ रहे हैं उसको लेकर जांच तो जारी है दो व्यक्ति उस वक्त संसत के अंदर थे जिन्नों ने ये हरकत की इनकी अलावा इनके दो सहीयोगी संसत के बाहर भी मौजू थे और उसमें थी एक नीलम नीलम का नाम बार-बार सामने आ रहा है कि नीलम आकर कौन है ये क्या करती थी और ये वहां पर क्यू पहुंची कैसे पहुंची इन चारों के साथ इसके क्या तालुकात है इन सब के बारें में अब आप समझे नीलम दरसल हर्याना के जिंद के खसो गाउं की रहने वाली बताई जा रही है और मोल रूप से यहीं की रहने वाली है और 42 वर्ष की नीलम है इसके लावा फिलाल यह हिसार में रह रही थी क्योंकि हिसार में रहकर यह UPSC की तयारी कर रही थी हिसार की Red Square Market के पीछे उसने एक PG लिया हुआ था और वहीं पर र लेकर अपने जो भाशन हैं वो इसने दिये हैं और उसमें साफ जलक रहा है कि राजनीती में इसकी दिल्चस्पी रही है इसके लावा जब नीलम अपने घर गई थी जब वहां से वो बाहर निकली अपने घर से जब निकल रही थी तो नीलम ने अपनी मां को कहा था कि वो ह हिसार जा रही है हिसार जहां पर रहकर वो civil services की तयारी कर रही थी नीलम के भाई से भी इस दौरान बातचीत की गई तो भाई ने कहा कि नीलम किसान अंदुलन से भी जुड़ी रही है और वो teacher बनना चाहती थी जिसके लिए उसने हर्याना शिक्षक पातरता परिक्षा भी द लिखा हुआ है इसका social media जब हमने चेक किया तो social media पर twitter पर इसने अपना नाम नीलम आजाद लिखा हुआ है और इसके जो tweets हैं वो भी हमने देखे tweets में भी इसकी जो राजुनितिक विचार धारा है वो देखने को मिल रही है कई जगह उपर इसने सहींत मजदूर मोचा की tweets क किये हुए हैं चंदर शेकर आजाद और भी मार्वी की तरफ भी इसका जुकाओ देखा गया है इसके लावा जितनी भी आरूपी थे इस सभी आरूपी नीलम के साथ साथ भगत सिंग और अंबेटकर fan club के मिंबर भी थे और काफी वक्त से ये इस club के साथ जुड़े हुए लगभग दो साल से दो साल से भी जादा वक्त से ये सब आपस में एक दूसरे को जानते थे इनकी बात होती थी और ये जो साजिश इन्हों ने लोगसुआ में रची इससे पहले इन लोगोंने एक मीटिंग की थी जो कि गुरुग्राम में हुई थी और तीन-चार दिन तक करना और जादा असान हो जाएगा